Hello everyone, welcome back to my channel. तो कंटिन्यू करते हैं दिसंबर 2022 के current affairs और आज जो पोर्शन स्टार्ट करेंगे वो रहेगा Polity एंड गवर्नेंस। देखिए Polity और गवर्नेंस में जो सबसे पहला हमारा टॉपिक रहेगा ये लोकल सेल्फ जो गवर्नमेंट होता है, ठीक है, उनका ऑडिट किया जाना चाहिए। और ये बोला किसने, ये जो हमारे कंट्रोलर ऑडिटर जनरल होते हैं जिनको शॉर्ट में सीएजी बोला जाता है, उन्होंने बोला है कि हम जो है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की या फिर मैं बोलूँ पंचायती राज इंस्टीट्यूशन जो थ्री टायर गवर्नमेंट होती है हमारे लोकल लेवल पे, उसकी जो है ऑडिट कंडक्ट या फिर एक्सरसाइज की जानी चाहिए। अब ये क्यों बोला है इन्होंने, क्या पी-, इसके पीछे रीज़न है, वो सारी की सारी चीज़ें जानेंगे। बट उससे पहले हम ये जान लेते हैं कि जो सी ए जी की पोस्ट है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के किस आर्टिकल में मेंशन है, इनकी अपॉइंटमेंट कैसे होती है, रिमूवल क्या है, ये सारी की सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। देखिए अगर बात करें सी ए जी के बारे में तो इनके लिए आर्टिकल है 148 से लेके 151 और यही जो आर्टिकल है तीन आर्टिकल सी ए जी को डील करते हैं। अगर बात करें इनकी अपॉइंटमेंट की तो हमारे प्रेसिडेंट जो हैं उनको अपॉइंट करते हैं, ठीक है। अगर बात करें रिमूवल की तो जो है जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस रिमूव होते हैं, ठीक है, आपको पता होगा पूरा प्रोसीजर, अगर आपने लक्ष्मीकांत अच्छे से पढ़ी है तो आपको पूरा का पूरा प्रोसेस पता होगा कि सुप्रीम कोर्ट के जज किस तरीके से रिमूव होते हैं, ठीक है। उसके लिए एक पूरा मैकेनिज्म है या मैं बोलूँ प्रोसेस है, ठीक है। जैसे जो है सुप्रीम कोर्ट में जजेस रिमूव होते हैं वैसे ही यहाँ पे भी या मैं बोलूँ सी ए जी भी रिमूव होते हैं, ठीक है। अगर बात करें इन ऑर्डर द प्रेसिडेंट, जो सी ए जी की रैंक है ये नाइन्थ है, ठीक है। अगर बात करें C A G exercise power such as perform duties in relation with the accounts of the pub accounts of union and the state, ठीक है। अगर बात करें सी ए जी की जॉब तो स्पेशली जो स्टेट और यूनियन गवर्नमेंट के जो अकाउंट्स होते हैं, ठीक है, उनको जो है एक्सरसाइज करना या फिर मॉनिटर वगैरह करना, ठीक है, जो एडिट वगैरह करना, ठीक है, तो ये इनका मेन काम होता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अब बात करते हैं न्यूज़ में जो है मोर ऑन न्यूज़। देखिए सबसे पहला जो है ये सी ए जी ने बोला है कि जो थ्री टायर गवर्नमेंट होती है या फिर लोकल लेवल पे जो हमारी गवर्नमेंट होती है, ठीक है, यहाँ पे हमको जो है ऑडिट कंडक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं नीचे लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की, फिर मैं बताऊंगा आपको इश्यूज़ क्यों इन्होंने बोला है जी सी ए जी ने कि हमको ऑडिट वगैरह कंडक्ट करनी चाहिए, ठीक है, या फिर क्या रीज़न इसके पीछे रीज़न है। देखिए सबसे पहले बात करें लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की, तो ये जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हुआ था 1992 और 1993 में, इसको हम कहते हैं सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ, ठीक है। अगर बात करें सेवेंटी थर्ड की तो ये बात करता है पंचायती राज इंस्टीट्यूशन के बारे में। अगर बात करें सेवेंटी फोर्थ की तो ये म्यूनसिपैलिटीज़ के साथ डील करता है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको पता होगा अर्बन एरियाज़ में हमारे म्यूनसिपैलिटीज़ होते हैं और जो हमारे लोकल एरिया या फिर मैं बोलूँ रूरल एरिया में ये हमारा पंचायती राज इंस्टीट्यूशन होता है। और ये भी पता होगा आपको हमारी जो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन है तीन लेवल पे होती है, जिसको थ्री टायर गवर्नमेंट बोलते हैं या फिर थ्री टायर में ये बटी होती है। सबसे पहला हमारा डिस्ट्रिक्ट पंचायत, ठीक है, फिर दूसरा ब्लॉक लेवल, फिर दूसरा हमारा ग्राम पंचायत, ठीक है। तो ये तीन लेवल होते हैं, याद रखना, very very important, make sure to remember this, ठीक है। अगर बात करें audit of the local self government की टाइमलाइन की, तो सबसे पहला लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट जो कि क्रिएट होता है 1880 में, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। अगर आपको पीसेस वगैरह में ये जो है एग्जाम पूछे जाएंगे, ठीक है, अगर पूछे जाने की संभावना भी है, ठीक है, आपको दो तीन ऑप्शन दे देगा, बताइए कि इसमें से सबसे पहला जो चीज़ है कौन सा इनिशिएट किया गया था related to the audit of local self government, ठीक है। So make sure to remember this, the local audit department जो है नाइनटीन नाइनटी, एटीन एटी में जो है स्टैब्लिश हुआ था, ठीक है।
To audit the municipal account of municipalities and other local fund, ठीक है। तो ये भी याद रखना कि 1880 में जो हमारे लोकल ऑडिट डिपार्टमेंट स्टैब्लिश हुआ था वो जो म्यूनसिपैलिटीज़ के अकाउंट को ऑडिट करने के लिए स्पेशली स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है। अगर बात करें रिपन रेजोल्यूशन ऑफ 1882, ठीक है, the scheme of local self government वो develop the municipal institution which have been under the direct control of British crown, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये ऐसा लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का स्कीम था जो स्पेशली आपको पता ही होगा कि जो रिपन है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट के लिए या फिर मैं बोलूँ लोकल लेवल पे जो गवर्नमेंट जो स्टैब्लिश होती है उसके लिए जाने जाते हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि म्यूनसिपैलिटीज़ इंस्टीट्यूशन इन्होंने डेवलप किया था, ठीक है, जो कि पहले ब्रिटिश कंट्रोल के अंडर में था पहले, ठीक है। तो याद रखना इन्होंने जो है रिपन ने सेल्फ लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को जो है इनिशिएट किया था, ठीक है। आपको पता होगा रिपन रेजोल्यूशन के बारे में अगर आपने मॉडर्न हिस्ट्री अच्छे से पढ़ी है, ठीक है। अगर बात करें 1921 के रिफॉर्म्स के बारे में तो इनमें बात किया था audit of the local bodies become the provincial subject, ठीक है। आपको पता होगा जो लोकल बॉडीज़ हैं उनकी ऑडिट जो है एक प्रोविंशियल सब्जेक्ट बन गया था, ठीक है। आपको पता ही होगा अगर आपने मॉन्टेगो चैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स के आगे से पढ़ा है, ठीक है, लक्ष्मीकांत में। अगर बात करें अमेंडमेंट एक्ट तो ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, seventy third and seventy fourth amendment act, ठीक है। Audit and account is to be done in according to the provision of the in the state law. कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे जो ऑडिट वगैरह है ये जो स्टेट लॉ हमारे प्रोविजन बनाएगी उसके अकॉर्डिंग में जो है ये अकाउंट ऑडिट वगैरह होगा, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, मैंने ऑलरेडी वैसे आपको बता दिया है कि जो सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट हुआ था ये 1992 में इनिशिएट किया गया था और जिसके अंदर हमारा पंचायती राज प्लस म्यूनसिपैलिटीज़ को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस भी मिला था, ठीक है। अगर बात करें third tier governance of the federal framework through a devolution of function fund functionaries of the local government, तो कहने का मतलब ये है, देखिए अगर बात करें गवर्नमेंट की, ठीक है, तो हमारी दो गवर्नमेंट होती है स्पेशली, ठीक है। एक होती है हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जिसको हम यूनियन गवर्नमेंट भी बोलते हैं, और एक होती है हमारी स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि इन दोनों के गवर्नमेंट के अलावा हमारी एक लोकल गवर्नमेंट गवर्नमेंट भी होती है जो कि लोकल लेवल पे डील करती है इश्यूज़ को, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जब लोकल गवर्नमेंट आप बना रहे हो तो इनके जो फंक्शन होंगे, फंड वगैरह होंगे या फिर फंक्शनरीज होंगे वो भी अलग-अलग होंगे, ठीक है। आपको पता होगा जब लोकल लेवल पे इलेक्शन वगैरह होते हैं तो वहाँ पे भी फंड वगैरह जाते हैं, ठीक है। या फिर जो लोकल लेवल पे जो गवर्नमेंट होती है या फिर जो छोटे-छोटे मेंबर काम करते हैं उनके लिए जो है कुछ फंक्शन अलॉटेड होते हैं कि आप जो है ये फंक्शन आपको कंप्लीट करना है, ये टास्क जो है लोकल लेवल पे ये इनिशिएट करना है आपको। तो कहने का मतलब ये है कि जब आप पावर डिवाइड करते हो या फिर फेडरल फ्रेमवर्क बनाते हो तो जो लोकल लेवल पे गवर्नमेंट होती है उनके लिए कुछ सर्टन फंक्शन, फंड या फिर फंक्शनरीज भी आप स्टैब्लिश करते हो, ठीक है। Clear, I hope this point is clear, ठीक है। अब बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन कौन कौन से डील करते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट को लेकर। सबसे पहला आर्टिकल 243 जे, the legislature और of a state may by law make provision with respect to the maintenance of the account by the panchayat, ठीक है। तो याद रखना कि जो पंचायत के अकाउंट्स वगैरह हैं उसको मेंटेन करने के लिए ये आर्टिकल है, आर्टिकल 243 जे, ठीक है। अगर बात करें 243 जेड, ये क्या बात करता है, लेजिस्लेचर ऑफ अ स्टेट, ठीक है, क्या है, legislature of a state may by law make provision with respect to the maintenance of account of municipalities. Same चीज़ है बट ये वहाँ पे था पंचायती राज और यहाँ पे था म्यूनसिपैलिटीज, ठीक है। तो याद रखना।
बाकी सारी दोनों चीज़ें जो हैं सेम है। अब बात करते हैं कि जो हमारी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की जो ऑडिटिंग है उसकी इंपॉर्टेंस क्या है, जो मैं बता रहा था ना वो क्यों करना चाहते हैं, ये सारे के सारे पॉइंट आप लिख सकते हो। अगर मान लीजिए हाल आपको क्वेश्चन आ जाए मेंस में स्पेशली लिखने के लिए कि अभी हाल ही में जो सी ए जी है उन्होंने जो है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट या फिर मैं बोलूँ सर जो लोकल लेवल पर गवर्नमेंट होती है उनकी ऑडिटिंग के बारे में क्यों बोला है, तो ये सारे के सारे पॉइंट आप डायरेक्टली मेंशन कर सकते हो। देखिए सबसे पहला जो है लोकल लेवल पे अकाउंटेबिलिटी बढ़ेगा, ठीक है। देखिए कई बार होता है क्या है कि जो गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर होता है ना वो डायरेक्टली जब लोकल बॉडीज़ के पास जाता है तो अच्छे से यूटिलाइज नहीं हो पाता है। हमको बहुत सारे करप्शन वगैरह के केसेस देखने मिलते हैं। अगर आप न्यूज़पेपर अच्छे से पढ़ते हैं तो ऐसे बहुत से केसेस से आप फैमिलियर होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि जब ऐसे ऑडिटिंग वगैरह होगा ना तो लोकल जो लेवल पे जो फंड वगैरह जाता है या फिर एक्सपेंडिचर डिसाइड होता है उसको उसमें जो है अकाउंटेबिलिटी आ पाएगा, ठीक है। अगला है कि regular auditing, local self government is audited by the local fund, fund audit body और an agency appointment by the state और many of them is not even audited regularly. तो कहने का मतलब यह है कि जो अभी तक मैकेनिज्म था, ठीक है, कहने का मतलब यह है कि जो हमारी स्टेट गवर्नमेंट थी वो ऑडिटिंग वगैरह करवाती थी और कई बार जो है स्टेट गवर्नमेंट जो है फेल हो जाती थी इसमें। तो कहने का मतलब यह है कि जो रेगुलर मॉनिटरिंग वगैरह या फिर ऑडिटिंग वगैरह नहीं हो पाती थी, जिसके कारण जो टैक्स वगैरह या फिर जो फाइन वगैरह जो है ये आज जो टैक्स वगैरह अगर आसान भाषा में बोलूँ तो जो टैक्स वगैरह जो है, ठीक है, ये सरकार के पास पहुंच नहीं पाता था और जो करप्शन वगैरह जो है ये बहुत ज़्यादा लार्ज स्केल पे होने लगा था, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो रेगुलर मॉनिटरिंग थी ये नहीं हो पा रही थी, जो कि एक मेजर इशूज़ था। और देखिए अगर मान लीजिए डायरेक्टली सीएजी के पास आ जाती है तो हमारी जो नई नई जो स्क्रूटिनी के लिए बॉडीज जो हैं वो स्टैब्लिश की जाती हैं, की जा सकती हैं, ठीक है, with the help of centre and state, ठीक है, ताकि जो ऑडिटिंग मैकेनिज्म है ये और ज़्यादा स्ट्रांग हो सके और रेगुलर हो सके। अब मैंने अभी बताया कि जब रेगुलर मॉनिटरिंग या फिर रेगुलर ऑडिटिंग नहीं होती तो करप्शन करप्शन केसेस या फिर माल प्रैक्टिसेस जो है बहुत रैपिडली इंक्रीज होने लग जाती हैं, ठीक है। अगला है हमारा ट्रांसपेरेंसी थ्रू डिफरेंट सोर्सेज। अब कौन कौन से सोर्सेज है, जैसे, जैसे example public private partnership model in the execution of urban infrastructure, municipal bonds, तो यहाँ पे भी इन एरियाज में भी क्या आएगा, ट्रांसपेरेंसी आएगा, ठीक है। अगला हमारा democratic decentralisation, auditing of the local self government ensure the quality of democratic decentralisation. तो कहने का मतलब ये है कि अगर मान लीजिए ऑडिटिंग वगैरह होता है तो जो डेमोक्रेटिक डिसेंट्रलाइजेशन है उसका भी इम्प्लीमेंटेशन हो सकेगा हमारी सोसाइटी में, ठीक है। अगला हमारा public awareness, public awareness and risk of analysis of the part of the audit plan involving. तो कहने का मतलब ये है कि पब्लिक अवेयरनेस भी ये जो है हमारे ऑडिटिंग का पार्ट इनकलकेट किया गया है, ठीक है। अब बात करते हैं ऑडिटिंग में चैलेंजेस क्या आते हैं। सबसे पहला कि जो स्टाफ होता है, ठीक है, ये लोकल लेवल पे वो अनस्किल्ड होता है, ठीक है, शॉर्टेज होती है स्टाफ की, आपको पता होगा बहुत सारी जो हमारी लोकल लेवल पे गवर्नमेंट होती है, गवर्नमेंट में जो जो मेंबर्स होते हैं, ठीक है, उनमें वैकेंसी खाली पड़ी रहती है। तो कहने का मतलब ये है कि जो स्किल्ड स्टाफ होता है उसकी लैक जो है कमी है, जो कि एक मेजर कारण है लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की ऑडिटिंग का। ठीक है, अगला हमारा कि रेगुलर ऑडिटिंग की कमी है। मैंने अभी एग्जांपल बताया था कि आपको हमारी सोसाइटी में कि जो लोकल लेवल होता है या फिर लोकल अथॉरिटीज़ हैं वो एक जो है बहुत ज़्यादा इनसफिशिएंट है, क्योंकि वो रेगुलर जो मॉनिटरिंग या फिर रेगुलर ऑडिटिंग वगैरह नहीं करवा सक-, करवा पाती, जो कि एक मेजर कारण है। फिर अगला हमारा bank of treasury account. As Panchayati Raj institution जिसको पीआरआई बोलते हैं, draw money from the separate fund account keep in the money bank और treasury which get audited by the local auditor is too difficult. तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट या फिर पीआरआई की जो बैंक, बैंक या फिर ट्रेजरी अकाउंट है उसको जो ऑडिट वगैरह करना लोकल लेवल पे जाके ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जो ट्रेजरी अकाउंट है ये भी एक मेजर हर्डल है, ठीक है, लोकल सेल्फ गवर्नमेंट की ऑडिटिंग के लिए। फिर local bureaucracy standard strengthen is low and have lack of skill maintenance the data and audit format. तो कहने का मतलब ये है, अब क्योंकि मैंने आपको अभी बताया था कि जो लोकल लेवल होता है वहाँ पे जो स्किल होती है ये बहुत ज़्यादा जो है कम होती है डेटा स्टोरेज वगैरह की, तो इसी के कारण जब डेटा अवेलेबल नहीं होता हमारे पास अच्छे से तो ऑडिटिंग की जो फॉर्मेट होती है ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाती है। अब बात करते हैं अकाउंटेबिलिटी को इंश्योर करने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है। देखिए सबसे पहला कि हमको जो है अकाउंटिंग के स्टैंडर्ड बनाने पड़ेंगे। अब देखिए अगर मान लीजिए आप लोकल लेवल पे को, कोई अकाउंट बना रहे हो या फिर अकाउंट का कोई फॉर्मेट बना रहे हो तो उसके लिए जो है स्टैंडर्ड को प्रिस्क्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, देखिए जहाँ पे हमारे स्टैंडर्ड नहीं होते ना तो वहाँ पे माल प्रैक्टिसेस का जो स्कोप होता है बहुत ज़्यादा होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर मान लीजिए कोई एबीसी चीज़ है, ठीक है, कोई भी एबीसी चीज़, एबीसी चीज़ मान लीजिए, अगर आपने कोड डिफाइन नहीं है ना तो लोग जो है अपनी मन मर्जी से जो है चीज़ें करने लग जाते हैं। अगर मान लीजिए आपके पास पूरा प्रोसीजर होगा, ठीक है, कि ये कोड है, ये फॉलो करना है, ठीक है, ऐसी चीज़ें नहीं करनी, तो जो, जो पब्लिक सर्वेंट है या फिर जो कोई भी काम करने वाला है उन स्टैंडर्ड को फॉलो भी करेगा। तो कहने का मतलब ये है कि आप कोई भी नई चीज़ लेके आ रहे हो तो स्टैंडर्ड या फिर आप जो है मैकेनिज्म जो है पहले से ही बना लो, ठीक है, एक फ्रेमवर्क जो है प्रिंसिपल या फिर मैं बोलूँ स्टैंडर्ड का जो प्रिंसिपल आपको मैकेनिज्म बना लेना चाहिए, ठीक है। अगला हमारा डेडिकेटेड एजेंसी, ठीक है, As suggested the 11th Finance Commission, the director and local fund audit or any other agency made responsible for the audit of the account of local body. तो कहने का मतलब ये है ये ऐसा नहीं है कि आप जो किसी को भी ऑडिटिंग वगैरह की जो है जो काम है वो दे दो। तो कहने का मतलब ये है कि हम अगर मान लीजिए एक डेडिकेटेड अथॉरिटी बना देते हैं या फिर एजेंसी बना देते हैं जिसका काम होता है होगा कि भाई आप जाओ और लोकल लेवल की जो बॉडीज़ है उनके अकाउंट की ऑडिटिंग वगैरह करो। तो कहने का मतलब ये है कि अगर एक सेपरेट से हम जो है डेडिकेटेड एजेंसी बना देंगे तो जो ऑडिटिंग होगी सिर्फ और सिर्फ उनका वही काम होगा और ये जो है टाइमली भी कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब देखिए काम किसी को भी दे दिया जाता है ना तो ये जो होता है डिले होता ही रहता है, ठीक है। तो हमको डेडिकेटेड एजेंसी इस्टेब्लिश करने की ज़रूरत है। फिर अगला हमारा कि जो रिपोर्ट होती है ना ऑडिट की सबमिशन, ठीक है, ये हमको जो है टाइमली करना चाहिए, ठीक है। कई बार होता है क्या है कि रिपोर्ट प्रिपेयर तो कर ली जाती है बट टाइमली सबमिट नहीं होती, ठीक है, जिसके कारण जो है गवर्नमेंट के पास डेटा अवेलेबल अच्छे से हो नहीं पाता।
फिर अगला हमारा स्किल जो अपग्रेड है वो करने की ज़रूरत है हम लोग को, ठीक है। जैसे एग्जांपल जो लोकल लेवल के जो लोग होते हैं, टेक्निकल स्किल वगैरह जो हमको लोकल फंड ऑडिटर्स वगैरह को प्रोवाइड करनी पड़ेगी, ठीक है। अगर बात करें सोशल ऑडिट की, developing a social audit is also very necessary या फिर very essential to improve the PRI mechanism, ठीक है। तो पंचायती राज इंस्टीट्यूशन को हमको मैकेनिज्म को और ज़्यादा इंप्रूव करना है तो हमको सोशल ऑडिट वगैरह भी करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो I hope ये चैलेंजेस, इंपॉर्टेंस प्लस जो वे फॉरवर्ड है ये आपको समझ आया होगा, और सबसे मेन पर्सपेक्टिव से यही तीनों चीज़ें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी, ठीक है, क्लियर। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ, और बता दूँ, सी ए जी अगर हमारा बात करें प्रीलियम के हिसाब से तो सी ए जी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें, ठीक है। तो याद रखना सी ए जी के बारे में क्या क्या आर्टिकल डील करते हैं, ठीक है, किसके द्वारा अपॉइंटमेंट होता है, रिमूवल कैसे होता है, ये सारी की सारी चीज़ें याद रखना। हम बात करते हैं डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के बारे में। सबसे पहले समझेंगे कि न्यूज़ में किस कारण था, फिर ये जो जजमेंट है ना ये हम बाद में समझेंगे, ठीक है। सबसे पहले समझेंगे डेडिकेटेड लेजिस्लेशन होता क्या है, पर सबसे पहले बात कर लेते हैं न्यूज़ में किस कारण था। Supreme Court observe the delegated legislation which is ultra vires the Patent Act cannot be given any effect, ठीक है। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले कि जो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन होता है वो होता है क्या है। देखिए ये क्या होता है, एक प्रोसेस होता है, ठीक है, by which the execute executive authority is given given power by the primary legislation. तो कहने का मतलब यही क्या है कि डेलीगेटेड लेजिस्लेशन क्या होता है, एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी जो होती है उसको पावर दी जाती है बाय प्राइमरी लेजिस्लेशन और to make law in order to implement and administer the requirement of the primary legislation. तो I hope delegated legislation आपको समझ आया होगा, ठीक है। Under the constitution of India legislative power is given to the legislature. देखिए आपको पता होगा कि हमारा जो पावर है स्पेशली तीन हिस्सों में डिवाइडेड है, जिसको हम कहते हैं legislative, legislature, executive and judiciary. तो कहने का मतलब यह है कि लेजिस्लेचर मतलब होता है कि ऐसी अथॉरिटी जो सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेशन बनाती है, जैसे एग्जांपल हमारी पार्लियामेंट, स्टेट लेजिस्लेचर, ये इनका काम होता है कि आप जो है लॉ बनाओ। अगर बात करें एग्जीक्यूटिव की तो इसका काम होता है यही लॉ जो है इम्प्लीमेंट करना। और अगर बात करें जुडिशरी की तो इसका काम होता है कि अगर मान लीजिए कोई लॉ जो है अच्छे से फॉलो नहीं करना कर रहा है या फिर कर नहीं कर पा रहा, कर फेल कर रहा है या फिर उसको तोड़ रहा है, तो इसका जो सज़ा देने का काम है या फिर रिव्यू करने का काम जो है हमारा जुडिशरी का होता है, जिसको हम हिंदी में विधायिका, ठीक है, कार्यपालिका और न्यायपालिका बोलते हैं, ठीक है। I hope इससे आप रिलेट कर पा रहे होंगे, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारा लेजिस्लेचर होता है कॉन्स्टिट्यूशन में, उसका काम ही है कि आप क्या बारे करेंगे, सिर्फ और सिर्फ लेजिस्लेशन बनाएंगे या फिर कानून बनाएंगे। Due to a paucity of time and the legislature limit itself policy matters, delegated the task of rule and regulation to executive or any subordinate and supplement the parliamentary statute. ठीक है, अब बात करते हैं पर्पस क्या होते हैं डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के। सबसे पहला है कि provide flexibility in making necessary change. अब देखिए अगर मान लीजिए कि हमारा जो, जो जैसे कि मान लीजिए कॉन्स्टिट्यूशन है बहुत ज़्यादा रिजिड हो जाता है, तो कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज करना बहुत ज़्यादा जो है मुश्किल हो जाएगा। अगर डेलीगेटेड लेजिस्लेशन होते हैं तो हमारी जो, जो, जो जैसे एग्जांपल टाइमली जो चेंज करना होता है हमारे कोर्ट्स में या फिर एक्ट्स वगैरह में या फिर कॉन्स्टिट्यूशन में, तो वो हम इजीली कर पाते हैं, ठीक है। तो ये सबसे पहला जो है इंपॉर्टेंस है डेलीगेटेड लेजिस्लेशन का कि हम जो है फ्लेक्सिबल बना देता है लॉज को ताकि हम टाइम टू टाइम नेसेसरी जो है चेंजेस कर सकें, ठीक है। अगला हमारा reduce pressure on the parliament. The number of activities in state expanding which requires the law is not possible for the parliament to devote the sufficient time for every matter, ठीक है। आप सोच के देखिए, अगर मान लीजिए स्टेट लेजिस्लेचर है, ये ऑलरेडी काम कर रहा है, तो ये जो है पार्लियामेंट के ऊपर एक्स्ट्रा बर्डन नहीं आएगा कि हर जो मुद्दा है पार्लियामेंट ही डील करे, ठीक है। तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ में स्टेट लेजिस्लेचर भी अपना मतलब अपने लेवल पे डील कर सकता है। फिर अगला हमारा decentralise and sector specific rule and regulation making, such as in sphere of the corporate law and tendency of the lawmakers is to enact the bo-, uh, bare bone statute such as SEBI Act of 1992, Foreign Exchange Management, जिसको, जिसको हम, uh, FEMB बोलते हैं, फेम ऑफ 1999, ठीक है, क्लियर। अगला हमारा modern administration getting more complex, ठीक है। कहने का मतलब ये कि क्योंकि हमारा जो मॉडर्न एडमिनिस्ट्रेशन है ये बहुत ही बहुत ज़्यादा जो है कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। The function of state being expanded and render, ठीक है। तो यहाँ पे जो स्टेट के फंक्शन है ये बहुत ज़्यादा एक्सपांड होते जा रहे हैं और रेंडर होते जा रहे हैं to the economic and social sphere too, ठीक है। अब बात करते हैं डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के इश्यूज़ क्या होते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने समझ लिया इंपॉर्टेंस। अब बात करते हैं कुछ इश्यूज़ के बारे में, फिर हम बात करेंगे इंपॉर्टेंस सुप्रीम कोर्ट केसेस, ठीक है। तो ये इनको बात कर लेंगे जल्दी से, क्योंकि कई बार जो है सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जो है डील कोर्ट करने के लिए जो है मदद करती हैं। अब बात करते हैं इश्यूज़ के बारे में। सबसे पहला, low scrutiny of delegated legislation. Standing committee on subordinate legislation in both the houses of the parliament is required to study rules and seek expert and public opinion and submit report to the house, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन की स्क्रूटनी होती है ये बहुत ज़्यादा कम होती है, ठीक है, क्योंकि अगर मान लीजिए आप लॉज जो है आप लॉ ड्राफ्ट कर रहे हैं, अगर अच्छे से उसकी स्क्रूटनी होती, स्क्रूटनी नहीं होती तो कई बार जो है सोशल क्रिटिसिज्म फेस करना पड़ता है उसके आने के बाद, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि आप कोई भी लेजिस्लेशन लेके आ रहे हो, ठीक है, उसका जो कहते हैं ना स्क्रूटनी वगैरह जो है अच्छे से किया जाना चाहिए ताकि आगे जाके जो है पब्लिक क्रिटिसिज्म ना फेस करना पड़े, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा frequency with, with which rules and regulation are notified very high, ठीक है। For example since the enforcement of the Companies Act of 2013, the MCA, ठीक है, Ministry of Corporate Affairs has notified 56 rule under the act and issued 186 सर्कुलेशन, सर्कुलर्स। तो कहने का मतलब ये है कि आपको जो है फ्रीक्वेंसी वगैरह पे भी इंश्योर करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए आप एक्ट जो है इन्फोर्स कर दिया गया, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि आपको जो हमारी जो मिनिस्ट्री है जो ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स है या फिर जो लॉज आते हैं उनके साथ भी कंप्लाई करना पड़ेगा। तो कहने का मतलब ये है कि ऐसा नहीं कर सकते आपने कोई रूल, रूल लेके आ गए तो उसके टाइम टू टाइम जो है चेंज नहीं कर पा रहे, ठीक है। तो कहने का मतलब जब नए रूल आते हैं या फिर नई जो मिनिस्ट्री वगैरह रूल नोटिफाई करती हैं तो उनके साथ भी आपको कंप्लाई करना ज़रूरी है, ठीक है। अगर बात करें अगला against the spirit of democracy, ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जो डेलीगेटेड लेजिस्लेशन होते हैं ना, ये हमारे जो स्पिरिट है डेमोक्रेसी की उसके अगेंस्ट में आप कैसे हैं। Unelected person is involving in the rule framing and political motive can also come in the delegated legislation, ठीक है। कई बार होता है क्या है कि अनइलेक्टेड पर्सन भी जो है हमारे रूल मेकिंग प्रोसेस में इन्वॉल्व करते हैं, तो जो कि हमारी जो हमारी डेमोक्रेसी की स्पिरिट है, जो लोकतंत्र की स्पिरिट है, उसके खिलाफ है, ठीक है। अगला है हमारा एब्सेंस ऑफ रूलिंग में rule making power by the executive, failure to oversee the oversee delegate delegation legislation can lead to abrogation and abuse of rule making power by the executive, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि कई बार जो है ओवर जो डेलीगेटेड डेलीगेटेड लेजिस्लेशन होती है, ठीक है, ये एग्जीक्यूटिव जो है फेल हो जाती है इनको ओवरसी करने के लिए, जो कि एक मेजर कारण है, ठीक है। कई बार इसी के कारण जो है जो एग्जीक्यूटिव की रूल मेकिंग पावर है उसको अब्यूज़ किया जाता है, ठीक है, क्लियर। चलिए अगला हमारा overlapping of the function as delegated legislation get work to amend the legislation and their function of the legislature, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि डेलीगेटेड लेजिस्लेशन या फिर डेलीगेटेड अथॉरिटी होती है, ठीक है, ये जो लेजिस्लेशन को अमेंड करने का काम करती हैं, बट कई बार जो है यही जो है आगे जाके लेजिस्लेचर का फंक्शन जो है सर्व करने ले जाते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो है ओवरलैपिंग फंक्शन जो है परफॉर्म करती है, जो कि हमारी जो डेमोक्रेसी है उसकी स्पिरिट के बिल्कुल खिलाफ है। अब बात करते हैं कि किया क्या जा सकता है। सबसे पहला है कि हमारे जो पार्लियामेंट्री प्रोसीजर है उसको अमेंड करने की ज़रूरत है। ये जो फंक्शन है ये स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि कौन सी अथॉरिटी क्या फंक्शन परफॉर्म करेगी। फिर अगला हमारे को ना जो वर्किंग कमेटी है उनकी एडिशनल वर्किंग कमेटी जो है हमको स्टैब्लिश करनी पड़ेगी, ताकि जो रूल वगैरह या फिर लेजिस्लेशन वगैरह है उनका अच्छे से स्क्रूटिनी वगैरह हो सके। फिर अगला है हमारा कि जो डिले के रीज़न होते हैं ना, ठीक है, मान लीजिए आप कोई लेजिस्लेशन को इम्प्लीमेंट करना चाहते हो तो जो डिले होता है, ठीक है, उस उनके रीज़न को हमको आइडेंटिफाई करना ज़रूरी है। जैसे मान लीजिए आप कोई रूल लॉ है एक्स वाई जेड मान लीजिए, उसका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो डिले हो रहा है, तो हमको रीज़न स्पेसिफाई करने पड़ेंगे कि ये जो डिले हो रहा है या फिर डिले होता रहता है टाइम टू टाइम, ये इसके क्या मेजर स्पेसिफिक रीज़न है। फिर अगला हमारा कि हमारे जो जो एम पीज़ होते हैं या फिर कम्युनिटी कमिटीज़ होती हैं, पार्लियामेंट्री कमेटी, उनके साथ कोऑर्डिनेट करना पड़ेगा और डिस्कस करना पड़ेगा कि क्या मेजर इश्यूज़ हैं या फिर क्या मेजर हर्डल हैं जिनको हम डील कर सकते हैं या फिर टैकल कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर। अब बात कर लेते हैं जो सबसे पहले मैंने बताया था यहाँ पे कि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट कोर्ट करने में मदद करता है, उसको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहला 2016 की एक जजमेंट है, ठीक है, फिर हम बात करें 2003 की, फिर अगर बात करेंगे एक और जजमेंट है जो यहाँ पे लिखी हुई है पंजाब से रिलेटेड।
सबसे पहला तो अगर बात करें 2016 में Supreme Court upheld the verdict of the delegated legislation by upholding the centre's 2016 decision on the demonstration. S T Jones Teacher Training and Institute versus Regional Director N T C 2003 that delegated legislation can be considered as necessary evil. ठीक है, तो याद रखना 2003 की जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने बोला था ये, ये क्या है, डेलीगेटेड लेजिस्लेशन क्या है, एक नेसेसरी इवल है, and unfortunate but inevitable infringement of the doctrine of separation of power. अगर बात करें अगली जजमेंट की तो ये है D S Grewal versus State of Punjab and authority. Court upheld article 312 the Constitution of India deals with the power of legislation, power of delegated legislation. ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि जो है आर्टिकल 312 आपको पता होगा, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, प्रीलिम में पूछा जा सकता है। तो इससे रिलेटेड जो है सुप्रीम कोर्ट ने 2000 आगे जाके ये जो जजमेंट है ये लिखी हुई है, इसमें ईयर नहीं लिखा, सॉरी, ठीक है, तो इसको लेके जो है जजमेंट दी थी। तो ये जजमेंट आप डायरेक्टली कोट कर सकते हो जब भी आपको जो है लिखने के लिए है डेलीगेटेड लेजिस्लेशन के ऊपर। ठीक है, क्लियर। चलिए अगला जो हमारा टॉपिक है that is appointment of election commissioner. ठीक है, इससे क्योंकि अभी आपको पता होगा जब ये न्यूज़ में था ना, ये बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी में था कि कोलेजियम सिस्टम को हमको जो है इरेडिकेट कर देना चाहिए। ठीक है, बहुत सारी कंट्रोवर्सी चली थी, बट हम बात करेंगे हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ इंपॉर्टेंट है। देखिए सबसे पहले बात समझेंगे कि न्यूज़ में किस कारण था। Recently, a private member bill was introduced in Lok Sabha regarding the formation of selection committee for the election commission. ठीक है, अब आसान भाषा में समझाता हूँ। देखिए अभी हाल ही में एक प्राइवेट मेंबर बिल आया, ठीक है, लोकसभा में, जिसमें उन्होंने बोला कि जो इलेक्शन कमीशन होता है ना, ठीक है, हमको जो है लोग आइडेंटिफाई या फिर मेंबर आइडेंटिफाई करने पड़ेंगे कि भैया आप इलेक्शन कमीशन को स्टैब्लिश, कमिश्नर को स्टैब्लिश करते हो या फिर जो अपॉइंट करते हो, तो उसके लिए कौन-कौन जो है लोग जो है अवेलेबल होना चाहिए या फिर कौन-कौन से जो है पैनल में होना चाहिए। ठीक है, अगर बात करें पैनल में, ठीक है, तो सबसे पहला हमारा जो पैनल मेंबर होगा वो होगा प्राइम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर, ठीक है, leader, uh, of opposition of Lok Sabha, leader of opposition of Rajya Sabha, chief justice of India, two senior most जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो ये सारा का सारा जो पैनल है वो प्रपोज किया गया था। अगर मान लीजिए आपको इलेक्शन कमीशन को स्टैब्लिश करना है या फिर जो हमारा चीफ इलेक्शन कमीशन उनको स्टैब्लिश करना है, तो ये जो है पैनल प्रपोज किया गया था कि ये सारे के सारे मेंबर होंगे और इन्हीं के जरिए आगे जाके जो है इलेक्शन कमिश्नर या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है अपॉइंट होगा। अब बात करते हैं more about news. The bill seeks to insulate and appointment the process of election commission, ठीक है, they should not be eligible for the any post retirement job. ठीक है, देखिए कई बार हमारे जो जुडिशरी और प्लस इलेक्शन कमीशन जो है उनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है क्योंकि ये कई बार जो है रिटायरमेंट के बाद जो है दूसरी गवर्नमेंट जॉब सीख करते रहते हैं। देखिए परफेक्ट एग्जांपल इस हमारे रंजन गोगोई, ठीक है, बहुत बार न्यूज़पेपर में आर्टिकल पब्लिश हुए थे कि क्योंकि गवर्नमेंट के फेवर में उन्होंने डिसीजन दिया था, ठीक है, ये मेरे खुद के वर्ड नहीं है, ये द हिंदू में आर्टिकल आया था। अगर आप द हिंदू के आप आर्टिकल पढ़ते हैं तो आप समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। देखिए इसमें खुद बोला था कि द हिंदू के आर्टिकल में लिखा हुआ था कि जो रंजन गोगोई जी हैं ठीक है, क्योंकि उन्होंने गवर्नमेंट के फेवर में अयोध्या वाला जजमेंट दिया था, इसी कारण उनको राज्यसभा का मेंबर बना दिया। तो कहने का मतलब ये है कि जुडिशरी प्लस जो हमारा इलेक्शन कमीशन है, कई बार उनको क्रिटिसाइज़ किया जाता है पोस्ट रिटायरमेंट जॉब के लिए, ठीक है, तो ये जो है कम्प्लीटली ख़त्म कर देना चाहिए, ठीक है, ये इस बिल में बोला गया। फिर अगला हमारा कि जो हमारा इलेक्शन कमीशन प्लस जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है, ठीक है, ये जो पीएम लेड पैनल होता है जिसमें ये पैनल मैंने बताया था, इसके जो सारे मेंबर हैं उनके साथ स्टेक होल्डर के साथ कंसल्ट करा जाना चाहिए। फिर जो है इलेक्शन कमीशन प्लस जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है उनका अपॉइंटमेंट होना चाहिए। फिर इसके बारे में टेन्योर के में भी बात किया कि हमारे जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है उनके लिए जो टेन्योर है वो छः साल है और जो हमारे रीजनल कमिश्नर होते हैं उनके लिए तीन साल का जो टेन्योर है वो रखा गया, ठीक है। अगला हमारा Supreme Court is hearing the petition no need on need to reform the appointment, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो पैनल प्रपोज किया गया है इस पर सुप्रीम कोर्ट भी जो है रिव्यू कर रहा है, ठीक है, देख रहा है सारी की सारी चीज़ें, ठीक है। और सुप्रीम कोर्ट ने बोला, Supreme Court has question the government on the matter of to pick election commission and also ask the centre for the reason not to come with law and regulated appointment of the election commission and chief election commission. तो कहने का मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि भैया आप ये जो लेके आ रहे हो, ठीक है, ये चीज़ सारे के सारे पीनल प्रपोज कर रहे हो, ठीक है, लॉ लेके आ रहे हो, तो कहने का मतलब यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि इसके और ऊपर आप डेडिकेटेड लॉ ही क्यों नहीं लेके आ जाते, ठीक है। अगर मान लीजिए आप लॉ लेके आ जाओगे तो उसी के मैकेनिज्म के अंडर में ही सारी चीज़ें फॉलो होंगी। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि आप जो लेजिस्लेशन या फिर लॉ का सहारा ले सकते हो इस सारे सारे प्रोसेस को गवर्न करने के लिए, ठीक है, क्लियर। I hope this ये जो कॉन्ट्रोवर्सी है सारी की सारी आपको समझ आई होगी। अब बात करते हैं इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में। सबसे पहला कि आर्टिकल थ्री टू फोर या फिर मैं बोलूँ तीन सौ चौबीस, ठीक है, ये क्या बात करता है कि हमारा जो इलेक्शन कमीशन है, ठीक है, ये फ्री और फेयर इलेक्शन करवाएगा। और ये भी याद रखना कि जो इलेक्शन है, इलेक्शन कमीशन हमारे दो जगह के इलेक्शन करवाता है, सबसे पहला यूनियन के इलेक्शन और हमारे स्टेट के इलेक्शन। अगर बात करें लोकल इलेक्शन कौन करवाता है, तो याद रखना जो लोकल लेवल के इलेक्शन होते हैं ये हमारा स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है वो करवाता है, ठीक है। अगर बात करें स्टेट और यूनियन की तो ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया करवाता है। अब इसमें कौन कौन से इलेक्शन इन्वॉल्व होते हैं, लोकसभा के, राज्यसभा के, स्टेट लेजिस्लेचर असेंबली के, the office of president, vice president, तो ये सारे के सारे जो हमारे इलेक्शन है ये हमारा चीफ इलेक्शन कमीशन या फिर मैं बोलूँ इलेक्शन कमीशन सॉरी जो है वो कंडक्ट करवाता है। अगर बात करें चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन कमिश्नर की टेन्योर और एज की, तो टेन्योर होता है छः साल का और एज जो है सिक्सटी फाइव की, जो भी पहले ख़त्म हो जाए उनका जो है उसके बाद रिटायरमेंट हो जाता है। अगर बात करें सैलरी की, तो जो जैसे सैलरी सुप्रीम कोर्ट के जजेस या फिर अलाउंसेस मिलता है वैसे सेम सैलरी और अलाउंसेस इनको मिलता है, ठीक है। अगर बात करें C A G is provided the scrutiny of tenure can not be remove of his office manner like ground of जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो कहने का मतलब ये है जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है उनका जो है सिक्योरिटी टेन्योर मिलता है, जैसे सुप्रीम कोर्ट जजेस रिमूव होते हैं वैसे ही ये भी रिमूव होते हैं, ठीक है। The condition of service of the chief election commissioner shall not be varied to his disadvantages after his appointment. तो कहने का मतलब ये है कि आप इनको जो है अपॉइंटमेंट के बाद ये जो किसी ग्राउंड को लेके उनकी सैलरी वगैरह या फिर जो सर्विस में जो अलाउंसेस मिलता है उस पर कम नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये तो आपने लक्ष्मीकांत में पढ़ा ही होगा। अब बात करते हैं constitution appointment, constitution provision for the appointment, ठीक है। सबसे पहला under article 324 clause B president of India is empowered to appoint election commission and chief election commission. तो ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है, अगर आपने लक्ष्मीकांत अच्छे से पढ़ी है। फिर अगला है हमारा क्लॉज 2 के बारे में बात करें, empower president of India to fix the time to time number of chief election commission and other election commission, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं उनकी स्ट्रेंथ वगैरह भी जो है या फिर नंबर फिक्स करना भी हमारे प्रेसिडेंट का होता है, ठीक है। अब बात करते हैं स्ट्रेंथन ऑफ इलेक्शन कमीशन, ठीक है, स्ट्रेंथ ऑफ इलेक्शन कमीशन। अगर बात करें 25 जनवरी 1950 से लेके 15 अक्टूबर 1989 में only, only chief justice of only chief election commissioner, ठीक है। अगर बात करें अक्टूबर 16 अक्टूबर से लेके, अ, पंद्रह एक जनवरी 1990 तक 3 मेंबर बॉडी बनी। फिर अगला बात करें कि, अ, थर्टी सितंबर से लेके, ठीक है, 2 जनवरी से लेके थर्टी सितंबर की बात करें तो ओनली चीफ इलेक्शन कमीशन, ठीक है। अगर बात करें 1 अक्टूबर 1993 में chief election commission and two selection of two commissioner, तो ये हमारी जो है स्ट्रेंथ धीरे धीरे इंक्रीज होती गई, ठीक है, टाइम टू टाइम, ठीक है, क्लियर। अब बात करते हैं इश्यूज क्या हैं अपॉइंटमेंट या फिर रिमूवल से रिलेटेड। सबसे पहला ये क्रिटिसाइज किया जाता है कि रूलिंग पार्टी का जो डोमिनेंस होता है ना ये बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि आपको पता होगा एग्जीक्यूटिव में कौन होती है हमारी, हमारी सेंट्रल, सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर रूलिंग पार्टी होती है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो रूलिंग पार्टी का डोमिनेंस होता है या फिर जो फेवर है वो थोड़ा ज़्यादा देखने मिलता है। फिर अगला हमारा कि प्रिस्क्राइब क्वालिफिकेशन नहीं है, constitution has no prescribe qualification. अब क्योंकि क्वालिफिकेशन नहीं है इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमीशन की, तो कहने का मतलब ये है कि जो अपॉइंटमेंट वगैरह या फिर रिमूवल होता है ये बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो जाता है, क्योंकि आपने क्वालिटी ही डिफाइन नहीं किया है कि हमारा इलेक्शन कमिश्नर या फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर किसको बनाया जाएगा। तो जब क्वालिटीज़ या फिर क्वालिफिकेशन वगैरह नहीं दी है तो ये बहुत ज़्यादा जो है कॉम्प्लेक्स चीज़ बन जाती है। अब बात करते हैं रिमूवल का डिफरेंस, ठीक है, क्योंकि आपको पता होगा कि जो हमारा जो चीफ इलेक्शन कमीशन होता है ये सुप्रीम कोर्ट की तरह जजेस की तरह रिमूव होते हैं। However similar protection is not provided to the election commission, ठीक है। तो चीफ इलेक्शन कमीशन को जो सेफ गार्ड मिलता है वैसा सेफ गार्ड जो मैकेनिज्म है इलेक्शन कमिश्नर को नहीं मिलता है, ठीक है। ट्रुंकेट टेन्योर, ठीक है, ट्रुंकेट टेन्योर मतलब क्या है कि आपको पता होगा चीफ इलेक्शन कमीशन के लिए जो टेन्योर है वो 6 साल का है सिंस 2014। Therefore chief election commissioner is unable to do anything the substantial, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि जो छः साल का टेन्योर है, ठीक है, क्योंकि ये जो टेन्योर है बहुत ज़्यादा कई बार जो कम पड़ जाता है, ठीक है। और अब मैं एक आपको एक चीज़ और दिखाऊंगा कि देखिए अभी तक जितने भी टेन्योर हुए हैं, मतलब जो जितने भी हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने हैं, उनमें से एक ने भी जो है अभी तक छः साल का टेन्योर कंप्लीट नहीं हुआ करा, ठीक है। तो आप सोच के देखिए कि एक ने भी छः साल का टेन्योर कंप्लीट नहीं किया, क्योंकि बहुत ज़्यादा बूढ़े हो जाते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो अपॉइंट होते हैं, ठीक है। 2004 से लेकर ये डेटा है, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि कई बार जब क्योंकि बहुत ज़्यादा बूढ़े हो जाते हैं, उनका टेन्योर खत्म होने से पहले वो लोग रिटायर हो जाते हैं, तो बहुत सब्सटैंशियल जो चीज़ है वो कर नहीं पाते, ठीक है। फिर लगा है हमारा silence over post retirement job, ठीक है। कई बार जो है आपको पता होगा कि जो पोस्ट रिटायरमेंट के बाद भी जॉब मिल जाती है, जैसे perfect example is Ranjan Gogoi, ठीक है, तो ज़्यादा आवाज़ उठती नहीं है, ठीक है। तो ये भी एक मेजर क्रिटिसिज्म है। There is also nothing coordination between coordination of services act prohibit chief election commission, election commission for joining any political party thereafter retirement, ठीक है। तो मैंने उससे रिलेट करी है रंजन गोगोई से, आप समझ जाएंगे मैं क्या कहना चाहता हूँ। अब वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है, देखिए सबसे पहला हमको कोलिजियम सिस्टम स्टेब्लिश करना चाहिए, जो पोस्ट रिटायरमेंट होता है जॉब उससे कम्प्लीटली इनको प्रोहिबिट करना चाहिए, ठीक है। जैसा लॉ कमीशन की रिपोर्ट 255 में बोला था, the recommendation strengthening of the office of election commission of India, सबसे पहला given equal constitution protection to all the member. तो कहने का मतलब ये है कि जैसा लॉ कमीशन के 255 रिपोर्ट में इन्होंने बोला था कि जैसी इक्वल प्रोटेक्शन आप, जैसी प्रोटेक्शन आप चीफ इलेक्शन कमीशन को देते हो वैसी प्रोटेक्शन आप इलेक्शन कमीशन को भी दो, ताकि जो एक सेंस ऑफ इक्वालिटी है वो आ पाए, ठीक है। Creating a permanent independent secretariat for the for chief election commission to improve the independence of chief election commission, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि, कि हमको जो है एक परमानेंट इंडिपेंडेंट सेक्रेटेरिएट स्टैब्लिश करना चाहिए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के लिए, ताकि जो इन, इन एफिशिएंसी है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में वो आ पाए, ठीक है। I hope this जो टॉपिक है ये आपको समझ आया होगा। अब बात करते हैं न्यूज़ इन शॉर्ट्स की। सबसे पहले बात करेंगे C B I conviction case of comes down, ठीक है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए सबसे पहले अभी हाल ही में the action taken on the report of Parliamentary Standing Committee on Personnel, Public Grievances and Law and Justice, कौन सी रिपोर्ट थी, इन्होंने 112वीं रिपोर्ट सबमिट करी राज्यसभा में। अब बात करते हैं जो रिपोर्ट है इसकी स्पेसिफिकेशन पे, जैसे example personnel management, integration, vigilance, transparency, service matter, general consent, recruitment, ठीक है। तो ये सारे के सारे स्पेसिफिकेशन है। अगर बात करें ऑब्जर्वेशन की, सबसे पहला है कि ह्यूज मैन पावर शॉर्टेज, ठीक है। अगर बात करें सिविल सर्विसेज की या फिर ias के कैडर की, ठीक है, over 1500 ias officer with 21 services awaiting cadre review, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि बहुत सारे हमारे सिविल सर्विसेज या फिर ias ऑफिसर जो है अभी भी जो है कैडर रिव्यू के लिए अवेटेड है, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जो मैन पावर शॉर्टेज है ये बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगला हमारा high dependency at the central administrative tribunal and central vigilance officer, ठीक है। तो ये इस पे जो डिपेंडेंस है या फिर सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन सीबीआई, इस पे डिपेंडेंस बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगला हमारा cases ending the conviction from the C B I has decline. ठीक है, अगर बात करें 2012 में तो ये रेट थी सात सौ तिरालीस, ठीक है, अगर बात करें या फिर सेवन फोर्टी थ्री, अगर बात करें 2021 में तो ये रेट हो गई 202 या फिर 202। ठीक है, अगर बात करें जनरल कंसेंट की तो nine state have withdraw their general consent to CBI. ठीक है, बहुत सारे जो हमारे स्टेट हैं ये सीबीआई को जनरल कंसेंट वगैरह देते नहीं हैं, ठीक है, क्योंकि ताकि उनकी इमेज या फिर छवि जो है ख़राब ना हो जाए। ठीक है, तो जो जनरल कंसेंट वगैरह जो है कई बार मिल नहीं पाते सीबीआई को। फिर अगला हमारे रिक्रूटमेंट की बात करें, no provision for direct recruitment of the candidate above rank of sub inspector in CBI. ठीक है, तो कहने का मतलब ये है कि अभी भी रिक्रूटमेंट का जो प्रोसेस है, ठीक है, ये सब इंस्पेक्टर जो है इससे अबव रैंक का होना चाहिए। अब रिकमेंडेशन क्या बोला है, सबसे पहला department of personnel training and nodal agency जो है इनको मॉनिटरिंग वगैरह के जो है बैकड्रॉप में रखना चाहिए या फिर रिजर्व रखना चाहिए, ठीक है, या फिर वैकेंसीज वगैरह जो है ये फिल रखनी चाहिए। Filling vacant post at the C A T, ठीक है, मैंने आपको अभी बता दिया कि जो हमारे सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल होती है वहाँ पे जितनी भी वेकेंट पोस्ट है या फिर सी ओ वी में सेंट्रल विजिलेंस ऑफिस में ये जो वेकेंट सीट है इनको फिल करना चाहिए। Case management system to task the progress of the pending case, ठीक है, तो हमको जो केस मैनेजमेंट सिस्टम भी इस्टेब्लिश करना चाहिए, जो पेंडिंग केसेस हैं उनको उसमें ताकि प्रोग्रेस वगैरह आ सके। ठीक है, before withdrawal of general consent state state should consider the complex tenure involving multi agencies spread across many states involving foreign element. फिर अगला हमारा should be provision the direct recruitment of the candidate above D P D, D, D S P and inspector. अब बात करते हैं डिजिटल इंडिया अवार्ड, ठीक है, 2022 के बारे में। अभी हाल ही में स्मार्ट सिटी जो मिशन है ministry of housing and urban affairs won the platinum icon digital India award. ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्टार मार्क कर रहा हूँ, ठीक है, पीसीएस वगैरह में पूछे जाने की संभावना 90 से लेके 100% है, ठीक है, याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। ठीक है, आपसे डायरेक्टली बोल देगा कि जो डिजिटल इंडिया अवार्ड है अभी हाल ही में किसने जीता, तो याद रखना स्मार्ट इंडिया मिशन जो है उसने जीता under the ministry of housing and urban affairs. ठीक है, कौन सा जीता है ये भी याद रखना, प्लेटिनम आइकॉन इन्होंने जीता है, ठीक है, 2022 में, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब बात करते हैं डी आई ए के बारे में। D I A honours in innovative digital solutions by the government entities realizing the digital India vision. सबसे पहला conducted by the national informatics centre, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये जो हमारी जो कंडक्ट किसने किया था, तो ये भी याद रखना नेशनल इन्फॉर्मेटिक्स सेंटर जो है under ministry of electronic and information, उसने ये जो है सारी चीज़ कंडक्ट किया था। ठीक है, अगर बात करें award was given by the data smart cities empowering cities through the data initiative S C M. ठीक है, अगला बात करें डी सी एम के बारे में बात, डी सी डी एस सी के बारे में बात करें, डेटा स्मार्ट सिटीज़ के बारे में, initiative launch under the national urban digital India mission aim to harness power data for get better governance. तो कहने का मतलब ये है कि सारे के सारे जो इनिशिएटिव आप देखोगे ना तो कुछ ना कुछ डिजिटल इनोवेट इनोवेशन हमारी सोसाइटी में लेके आ रहे हैं, ठीक है, उसी के चलते ये जो अवार्ड दिया गया है। ठीक है, it uses a three prong approach, people, process and platform. ठीक है, तो ये याद रखना तीन पी पे ये जो है बेस्ड है मेजर। ठीक है, अगर बात करें डी सी एस की, D C S, D S C की फ्रेम बेनिफिट की, तो सबसे पहला है कि जो हमारी पॉलिसीज़ वगैरह या फिर एडमिनिस्ट्रेशन है उसमें मदद करेगा, ठीक है। जो सर्विस है उसमें एफिशिएंसी आएगा, ठीक है, रिसोर्स एलोकेशन अच्छे से हो पाएगा, कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम सॉल्व करने में मदद करेगा, मल्टी डिसिप्लिनरी रिसर्च हो पाएगी, ट्रांसपेरेंसी एंड अकाउंटेबिलिटी आएगा। अब बात करते हैं डीसीएस को लेके, हमारे डीएससी को लेके हमारे इंस्टीट्यूट कौन कौन से लिए हैं। सबसे पहला हमारा smart cities on the open data portal, फिर अगला हमारा Indian urban data exchange platform, फिर अगला हमारा assessment and monitoring platform for the liable inclusive and future ready urban plan, जिसको हम ये इसके लिए एक्रोनियम दिया है। अब बात करते हैं डेटा गवर्नेंस के प्रिंसिपल के, तो इसकी ये जो प्रिंसिपल है ये है integrity, transparency, auditability, accountability, check and balance, standardization, change management. तो ये सारे के सारे मेजर प्रिंसिपल हैं, टोटल आठ हैं। अब बात करते हैं नॉर्थ ईस्टर्न काउंसिल के बारे में। To mark 50 years of North East Council, Prime Minister stated that government should work on 8 pillar. कौन कौन से 8 पिलर, ठीक है, ताकि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का डेवलपमेंट हो सके। Peace, power, tourism, 5G connectivity, culture, natural farming, sports potential. तो ये सारे के सारे जो है मेजर आठ पिलर्स हैं जिसको नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए डेवलप आ, डेवलपमेंट आ सकेगा और इनको जो है इन पाँच आठ एरिया में जो है काम करना पड़ेगा। पीएम इनॉग्रेटेड गृह परवे, प्रवेश programme in Tripura to form the two lakh beneficiaries under Pradhan Mantri Awas Yojana, ठीक है, ठीक है। अगर दूसरे इनिशिएटिव की बात करें तो act E act far fast for the North East and act first for the North East policy. तो याद रखना ये हमारी north eastern policy, north east के लिए जो पॉलिसी चलाई गई है ताकि नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जो है डेवलपमेंट इंश्योर हो सके। अगला हमारा PM development initiative for the North East, ठीक है, जिसको पीएम डिवाइन भी बोलते हैं। फिर अगला हमारा दोहल सादिया ब्रिज, ठीक है, country's longest bridge over the Lohit river of Assam, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, सबसे मेरे हिसाब से पीसीएस एग्जाम में जो फैक्ट वगैरह ऐसे ही फैक्ट पूछे जाते हैं। फिर अगला हमारा India Myanmar Thailand trilateral highway, ताकि जो हमारे स्पेशली नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में जो कनेक्टिविटी है ये और ज़्यादा एनहांस हो सके, ठीक है। North Eastern Council was established in 1972, nodal agency for the economic and social empowerment of the North Eastern region, ठीक है। It works under the Ministry of Development of North Eastern region, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखना, ठीक है। Union Home Minister is the ex officio chairman, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। उस ये सारे के सारे फैक्ट जो है आपको याद रखने हैं, ठीक है। एन ई सी, ठीक है, N E C stand for North Eastern region, ठीक है, sorry North Eastern Council. Achievement in the last eight year, 74% reduction in the insurgency incident, 60% reduction in the incident of attack and security forces. तो ये अभी तक हमने जो है अचीव किया है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में। अब बात करते हैं महाराष्ट्र और कर्नाटका के बीच जो इंटर स्टेट डिस्प्यूट है बॉर्डर को लेके उसके बारे में। अगर बात करें बॉर्डर की जो है डिमार्केशन कैसे हुई थी, तो याद रखना 1956 में जो स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था उसके बेसिस पे लिंग्विस्टिक लाइन खींची गई थी। मराठी स्पीकिंग जो स्टेट है या फिर जो टेरिटरी है और बाकी के जो स्टेट है वो कर्नाटक के पास गया था, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि 1956 में जो लैंग्वेज के बेसिस पे जो महाराष्ट्र और प्लस जो कर्नाटका को जो स्टेट है वो दिए गए थे।
अब बात करें अभी करंटली क्या है, ठीक है, अभी जो महाराष्ट्र है ना, ठीक है, जो बहुत सारे जो कर्नाटका के village six six sorry eight sixty five जो विलेज हैं कर्नाटक के, वो डिमांड कर रहा है क्योंकि यहाँ पे जो मेजोरिटी लैंग्वेज है वो कर्ना मराठी बोली जाती है। तो मराठा बोल रहा है कि यहाँ महाराष्ट्र बोल रहा है कि यहाँ पे क्योंकि मराठी बोली जाती है तो ये सारे के सारे जो स्टेट हैं हमारे महाराष्ट्र के अंडर में आने चाहिए। अब मैं आपको एक चीज़ बता दूँ सबसे पहले कि देखिए आप सोच के देखिए, आपने बहुत टाइम से अगर आप यूपीएससी वगैरह के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपने एक चीज़ तो ज़रूर पढ़ी होगी कि जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होती है ना उतनी ज़्यादा चैलेंजेस होते हैं। तो महाराष्ट्र क्यों चाहेगा कि भैया हमारे यहाँ पे पॉपुलेशन इंक्रीज़ हो, क्योंकि टेरिटरी आएगी तो लोग भी तो आएंगे, ठीक है। तो क्यों चाहेगा महाराष्ट्र जो है इतनी सारी पॉपुलेशन को लेना, क्योंकि उनके पास पहले से ही खुद ही कम रिसोर्सेज हैं। अब बहुत ज़्यादा बाउंड्री आ जाएगी तो और ज़्यादा लोगों को फीड करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे होता है इन्वॉल्व डर्टी पॉलिटिक्स। अब देखिए जितनी ज़्यादा आपको ये तो पता होगा कि लोकसभा में सीट वगैरह जो है आपकी पॉपुलेशन के हिसाब से मिलती है, जितनी आपकी पॉपुलेशन होगी, ठीक है, उसके हिसाब से आपको जो लोकसभा में सीटें मिलेंगी। तो यही मेजर चीज़ होता है कि जो स्टेट वगैरह होते हैं ये बाउंड्री इसीलिए डिमांड करते हैं ताकि ज़्यादा पॉपुलेशन होगी तो लोकसभा में सीटें वगैरह जो है उनको उतनी ही ज़्यादा मिलेगी, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि लोग जो अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए जो ये चीज़ें डिमांड करते हैं, या फिर पर्सनल मैं बोलूँ डर्टी पॉलिटिक्स वगैरह के लिए जो चीज़ें डिमांड करते हैं। In 1967 Mahajan commission constituted at the centre rejected Maharashtra claim over Belagavi, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि 1967 में जो महा-, महा-, महाजन कमीशन स्टैब्लिश हुआ था उन्होंने महाराष्ट्र के इस क्लेम को रिजेक्ट कर दिया गया था, ठीक है। Report rejected by the Maharashtra and Maharashtra challenge the state reorganisation act, ठीक है। तो कहने का मतलब यह है कि जब इन्होंने की रिपोर्ट इन पेश की थी तो हमारे महाराष्ट्र ने क्या किया था, ठीक है, इस रिपोर्ट को रिजेक्ट कर दिया था और बाद में जो है इन्होंने केस कर दिया था सुप्रीम कोर्ट में इन 2004 में, किसके अगेंस्ट में, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के अंडर में इन्होंने सुप्रीम कोर्ट में फाइल कर दिया था ये case. Karnataka has restored article 3 of the constitution, only parliament has power to decide the border state, ठीक है। तो इन्होंने जो है आपको पता ही होगा आर्टिकल जो 3 होता है बॉर्डर डिमार्केशन वगैरह करने का जो अथॉरिटी होता है वो पार्लियामेंट के पास होता है, ठीक है। और अगर बात करें करंटली तो ये कर्नाटका का पार्ट है, ठीक है। अगर बात करें करंटली हमारे कहाँ कहाँ डिस्प्यूट है इंटर स्टेट, तो हमारे टोटल 11 स्टेट और एक यूनियन टेरिटरी ऐसी है जहाँ ये जो डिस्प्यूट वगैरह हमको देखने मिलते हैं। इसके परफेक्ट एग्जाम्पल है आंध्र प्रदेश उड़ीसा का, हरियाणा हिमाचल प्रदेश का, ठीक है, यूनियन टेरिटरी लद्दाख और हिमाचल प्रदेश का। तो ये बहुत सारे जो है हमारे डिस्प्यूट चलते रहते हैं। फिर सेंटर का क्या स्टैंड है, देखिए सेंटर का बोलना है कि भैया ये जो जैसे भी डिस्प्यूट है बाउंडेड डिस्प्यूट, ये सिर्फ और सिर्फ कॉपरेशन के साथ ही आप जो है सॉल्व कर सकते हो। अगर आप सोच रहे हो कि बंदूक लेके आप सॉल्व करने लेके जाओगे तो ये कभी नहीं होने वाला। तो पीसफुली या फिर कोऑर्डिनेटेड वे में जो है ये सारी के सारी जो चीज़ें हैं वो सॉल्व की जानी चाहिए। आज का जो लास्ट टॉपिक है ये हमारा प्रोबिटी पोर्टल। सबसे पहला revamp probity portal has been launch by the department of personnel and training, ठीक है, जिसको एक्रोनिम है DOPT। Probity is the quality of having strong moral principle, जैसे एग्जांपल ऑनेस्टी, uprightness, transparency, incorruptibility and strict following them. ठीक है, तो आपने प्रोबिटी के बारे में आपने एथिक्स जो है जी एस फोर का उसमें पढ़ा होगा कि जब जो हमने स्ट्रांग मॉरल प्रिंसिपल से अधेर रहें, ठीक है, उनको अच्छे से फॉलो करें, जैसे एग्जांपल ऑनेस्टी, इंटीग्रिटी, अपराइटनेस, तो इसको कहा जाता है प्रोबिटी। ठीक है, याद रहेगा। Probity portal was launch in 2014 to capture data for all ministry and department, autonomous organisation, public sector banks. यहाँ से जो है डेटा को कलेक्ट किया जा सके। ठीक है, and respected issues like number of cases pending in the sanction for that prosecution, ठीक है, implementation and, uh, rational trans-, transfer policy, number of penalty dis-, disciplinary proceeding, ठीक है। DOPT has now completed the revamp portal to add more fas-, uh, function, functionalities to improve user experience. तो ये सारे के सारे मेजर हमारे इश्यूज अभी तक बने हुए हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे जो, अ, ये पोर्टल जब लॉन्च किया गया था ना, तो उस देखिए आप कोई भी, ये तो आपको पता ही होगा, जब कोई भी नई चीज़ लॉन्च करते हैं या फिर लेके आते हैं तो उसके साथ बहुत सारे इश्यूज़ भी आते हैं। तो जब ये बना था 2017 में, तो उसके बाद बहुत सारे इश्यूज़ जो हैं इसने इसको कैप्चर कर लिया, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि प्रोबिटी पोर्टल जो है बहुत सारे इश्यूज़ अभी फेस कर रहा है, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा जो है हमको एफिशिएंट बनाने की ज़रूरत है, इसमें बहुत और भी हमें काम करने की ज़रूरत है ताकि जो प्रोबिटी पोर्टल है ये और ज़्यादा एफिशिएंट हो सके। तो इसी के साथ हमारे जो आज का Polity का लेक्चर है वो, वो ख़त्म होता है। अगर लेक्चर आपको पसंद आया तो please like it, please share it, thank you.